तो दोस्तों, क्या आपने हरे मटर की दाल बनाई है कभी? नहीं बनाई है तो चलिए बनाते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट होती है। और मेरी वीडियो पूरी देखिएगा, इस दाल की रेसिपी को जरूर ट्राई करिएगा। नमस्कार दोस्तों, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ ताजी हरी मटर की दाल। और मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। यहाँ पे मैंने ली है एक कप मटर और मटर को छिल के हमने अच्छे से रख लिया है। और अब हम क्या करेंगे, मिक्सर जार लेंगे और मटर को डाल देंगे। तो सारी मटर को हमें डाल देना है, पानी का यूज नहीं करना है, बस इसे थोड़ा सा दरदरा पीसना है। बहुत महीन मत करिएगा, दरदरा ही पीसिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने दरदरा पीसा है और कुछ मटर के दाने साबुत भी रह गए हैं। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे रखी है कढ़ाई और डालेंगे वन टेबल स्पून ऑयल। और जैसे ही ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा तो सबसे पहले मैं इसमें डालूंगी छोटे चम्मच से एक चम्मच जीरा, हाफ टी स्पून छोटे चम्मच से हींग, एक दालचीनी स्टिक अगर आपको पसंद है तो डालिएगा। उसके बाद दो तेज पत्ते डाल देंगे। अब डालेंगे साबुत दो लाल मिर्च। इन सारे मसालों को हल्का सा तड़कने देंगे। तो देखिए जो मसाले हैं हल्के से एकदम से भुन चुके हैं, आप देख पा रहे होंगे। एक छोटे साइज की प्याज को महीन कट करके मैंने डाल दिया है। ये देखिए, इसे चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे। बहुत ज्यादा प्याज को जलाने की जरूरत नहीं है आपको, बस थोड़ा सा ही भुनना है। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही प्याज हमारा हल्का सा भुन गया है तो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा ज्यादा या कम कर सकते हैं। बारीक कटी हुई लहसुन की कलियां डाल देंगे और इन दोनों चीजों को इस तरीके से चलाते हुए भुनेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखिएगा ताकि ये जो तड़का है वो जले नहीं और इसमें दाल का स्वाद बहुत अच्छा आए। यहाँ पे देखिए ये जो चीजें हैं हल्की सी भुन चुकी है, प्याज भी भुन चुका है। तो अब हम डालेंगे वन टीस्पून धनिया पाउडर, इसके बाद हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। ये देखिए अब मैं यहाँ पे डालूंगी थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और अब डाल देंगे थोड़ा सा अमचूर पाउडर। उसके बाद डालेंगे छोटे चम्मच से एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये कम तीखी होती है। और इन सारे मसालों को इस तरीके से चला लेंगे। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे करिएगा ताकि मसाले जले नहीं। उसके बाद डालेंगे एक छोटे साइज का बारीक कटा हुआ टमाटर। मैंने इसमें अमचूर पाउडर भी यूज किया है, इसलिए टमाटर की मात्रा को कम रखी है ताकि दाल बहुत ज्यादा खट्टी ना हो जाए। इस तरीके से अच्छे से चलाएंगे। इसके बाद हम डाल देंगे नमक और नमक डालने के बाद अच्छे से मिलाएंगे। इससे टमाटर भी जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। और मैं इसे एकदम लो फ्लेम पे ढक के छोड़ दूंगी थोड़ी देर के लिए। थोड़ी देर बाद ही हम इसे देख लेंगे। तो ये देखिए जो टमाटर है वो अच्छे से गल चुके हैं। तो इस तरीके से अच्छे से मिला लेंगे। दाल में जब टमाटर अच्छे से मिक्स हो जाता है तभी अच्छी लगती है दाल। तो देखिए यहाँ पे अच्छे से हमने मिला लिया है।
आप देख पा रहे हैं, अब मसाले भी भुन चुके हैं और सारी चीजें अच्छे से भुन चुकी हैं। तो मैंने जो मटर पीस के रखी थी उसमें से डाल देंगे कढ़ाई में, यानी सारी मटर मैंने मिक्सर जार से निकाल के कढ़ाई में डाल दी है और इसे डाल के अच्छे से इस तरीके से मिलाएंगे। ये देखिए मटर हमारी है कच्ची, तो इसे थोड़ी देर तक इसी तरीके से चलाते हुए भुनेंगे। हल्का सा पानी डाल देंगे ताकि ये नीचे से जले नहीं और बढ़िया भुन के तैयार हो। तो ये देखिए इस तरीके से अच्छे से सारे मसालों को हमने मिला दिया है मटर में। और ये मटर वाली दाल आप चावल से खाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। अब मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है, लगभग दो चम्मच के करीब बड़े चम्मच से। और उसके बाद मैं इसे ढक दूंगी। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखूंगी। दो से तीन मिनट तक अच्छे से इसे पकने दूंगी। तीन मिनट के बाद मैंने खोल के चेक कर लिया है, मटर हमारी कच्ची थी तो मटर हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। इस दाल को आपको बहुत ज्यादा पतला भी नहीं रखना है और बहुत ज्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है। तो इस तरीके से देखो पानी डालने के बाद हमने दाल को अच्छे से मिक्स किया है। ये देखिए अब मैं इसे ढक दूंगी और ढक के थोड़ी देर तक यानी दो से तीन मिनट तक बॉयल होने दूंगी। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। तो ये देखिए मीडियम फ्लेम पे हमारी दाल पक के बिल्कुल परफेक्ट तैयार है, आप देख पा रहे होंगे। और जो सारी मटर वगैरह है अच्छे से हो गई है। ये देखिए अब हमें कुछ नहीं करना है, बारीक कटी हुई धनिया डाल देनी है। इससे स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा, धनिया का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा लगता है। और धनिया डालने के बाद हम करेंगे गैस की फ्लेम को बंद और गर्मा गर्म दाल को सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए कर लेते हैं दाल को सर्व। तो ये देखिए परफेक्ट matar ki daal बनके तैयार हो गई है। आपने मटर का nimona, मटर की सब्जी तो कई बार खाई होगी, पर matar ki daal नहीं खाई होगी। एक बार matar ki daal को इस सीजन में जरूर बनाइएगा और मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे बताइएगा। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाय बाय दोस्तों।